तो दोस्तों देश में जारी महमारी के चलते लगबग सभी सिनेम अगरों में ताले पड़े हुए हैं ऐसे में 13 माई को रिलिज हुई सलमान खान की फिल्म रादे यूर मोस्ट वन्टेड भाई का कोई खास बोक्स ओफिस कलेक्शन नहीं हो सका है वहीं दूसरी तरब OTT के माद्यम से फिल्म में देखने वाले दर्सकों ने भी इसे सलमान खान के करियर की सबसे करा फिल्म होसित कर दिया है internet movie database में एक लाग 48,000 लोगों दौारे इस फिल्म की रेटिंग 1.8 मिली है जो सल्मान गान की अब तक की सबसे कम रेटिंग वाली फिल्म में बन चुकी है रादे के अलवा आईए जानते हैं सल्मान गान की सबसे कम रेटिंग वाली फिल्म में कौन-कौन सी है तो सल्मान गान की सबसे कम रेटिंग वाली फिल्म दूसरे नंबर पर रेज 3 है इसके डारेक्टर रेमूट इसूज आ है साल 2018 में रिलिज हुई फिल्म में रेज 3 बड़ी स्टार कास्टिंग होने के पाउचित एक बड़ी जियासर फिल्म में साबित हुई फिल्म में हाई लेवल एक्षन देखने मिला था जिसमें तकनिकी कमी होने के चलते सोसल मीडिया यूजर्स ने इसे कुप प्रोल किया था ये पहली बार था जब सल्मान खान रेज की सिक्वल में नेजर आये हैं देट सो करोर रुपे के बजट में बनी इस फिल्म ने तीन सो करोर से जादा का बॉक्स ओफिस कलेक्शन किया था अलाकि इसे दर्सकों का पॉजिटिव रिव नहीं मिल पाया पहली फिल्म रेस को दर्सकों ने को प्यार दिया था इसमें सेफाली खान, अक्से खान, विपासा बसु, केटरिना केफ, अनिल कापूर और समीरा रेड़ी लीडर रोल में थे ये फिल्म 2008 में रिलीज हुई थी वहीं सलमान खान की तिसरी सबसे कम रेटिंग वाली फिल्म थी तो दबंग की तिसरी फ्यम्चाइस, दबंग 3 सलमान खान की तिसरी सबसे कम रेटिंग फिल्म थी इस फिल्म में चुलबुल पांड़य के दबंग Afिसर बनने के खाणी और उनकेती पहली लब स्टेरी दिखाई गई थी इस फिल्म को सलमान खन और उनके भाई अरवाज खन ने मिलकर प्रोडूस किया था वहीं चोथे नमबर मेरे साल 2009 में रिलिज हुई फिल्म मी और मिसेश खनना ने 25 करण रुपे का बोक्स ओफिस कलेक्शन किया था ये फिल्म समीर नाम के लड़के की कहानी थी जो एक अनाद लड़की रेना से साधी करता है नोकरी जाने के बाद समीर विदेश चला जाता है वापस आकर समीर को पचा चलता है कि उनकी वाइफ अपने दोस्त के आकास से साधी करने वाली है ऐसे में समीर अपनी साधी सुझा जंजगी बचाने की कोशिस में लग जाता है इस फिल्म की रेटी 3.5% थी इसके डिरेक्टर प्रेम रास्त है वहीं पास्वे नंबर पर साल 1996 में रिलिजवी फिल्म ये मजदार भी सल्मन खान की सबसे कम रेटिंग वाली फिल्मों में सुमार है ये फिल्म एक लव ट्राइंगल है जिसमें रादा यानि मैनिसा कोईरेला की साधी गोपाल यानि सल्मन खान से हो जाती थी जबकि वह क्रिश्णा यानि राहूल रोज से प्यार करती थी साधी के बाद रादा गोपाल के पास अपनी बेटी चोड़कर दोबारा क्रिश्णा के पास चली जाती है जिसके बाद गोपाल अतिरो शवाल का जवाब पाने के लिए क्रिश्णा से मिलते हैं वहीं चटे नमबर के बात करें तो साल 2008 में रिलीज हुई फिल्म गोट दुस्री ग्रेट हो सलमान खन की चोती सबसे कम रेटिंग वाली फिल्म है इस फिल्म में सलमान ने एक लापरवा लड़के अरुन का किरदा निवाय था जिसे आचनक भगवन के सक्तिया मिल जाती है अ इस फिल्म की रेटिंग कम से कम 3.6 थी वहीं सात्वे नमबर पर सबसे कम रेटिंग वाली फिल्म के बात करें तो साल 2017 में रिलीज हुई सलमान खन की फिल्म में टूबलाइट अच्छा वोक्स ऑफिस कलेक्शन करने में फैल हो गई थी फिल्म में सलमान ने कम दिमा के लड किसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद